Hello my dear friends, welcome you all. My name is Lamiya Naseem, you are watching Well Academy. तो चलिए डिस्कस करते हैं First Law of Thermodynamics को। सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे, बट उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, जल्दी से जाइए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको डेली नोटिफिकेशंस मिलती रहें। बहुत सारी चीज़ें अभी आना बाकी हैं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। चलिए डिस्कस करते हैं First Law of Thermodynamics किस पे बेस्ड है। First Law of Thermodynamics is based on law of conservation of energy. Okay, चलिए पहले इसकी डेफिनेशन लिखते हैं फिर समझते हैं। First law of thermodynamics based on law of conservation of energy. Okay, law of conservation of energy क्या कहता है law of thermodynamics? Law of thermodynamics कहता है heat and work are two different form of same entity called energy which is always conserved. तो यहां पर आप एक इसके साथ और दो लाइनें ऐड कर सकते हो। First Law of Thermodynamics कहता है heat and work are two different form of two different form of same entity called energy. Okay, इसी को ही हम लोग बोलते हैं एनर्जी, जो हमेशा क्या रहती है, कंजर्व रहती है, which is always conserved, which is always conserved. Okay, तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं del Q is equal to del W, और इसको एक तरीके से और रिप्रेजेंट कर सकते हैं close integral D Q is equal to close integral D W. तो ये आपके पास दो फॉर्मूले आ गए। First Law of Thermodynamics कहता है कि एनर्जी हमारी कंजर्व रहती है, first law law of conservation of energy पर ही बेस्ड है। इसको आप पार्शियल कर लीजिएगा, del Q is equal to del W या close integral del Q is equal to close integral del W. अगर हम लोग क्लोज सिस्टम के लिए First Law of Thermodynamics को लिखेंगे तो ये हमारा किसके लिए, क्लोज सिस्टम के लिए, क्योंकि इंटीग्रेशन और ये हमारा क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि सिस्टम हमारा क्लोज है। उसके बाद देखते हैं, अगर सपोज करिए कोई कोई भी हम पीवी डायग्राम ले लेते हैं, this is our PV diagram. इसमें हम लोग क्या करते हैं, वन से टू एक प्रोसेस लेते हैं बट पाथ चेंज कर देते हैं। ये वन से टू, ओके, एक पाथ हो गया A, this is A path, और वन से टू हम लोग इस तरीके से भी जा सकते हैं, this is our B path. अब हम करना क्या चाह रहे हैं, मैं पहले ही आपको वो बता देती हूँ। हम चेक करना चाह रहे हैं कि जो हीट है, ओके, हमने ये जान लिया था work is a path function and work is a boundary phenomena. अब हम ये चेक करना चाह रहे हैं कि जो हीट है, क्या ये हीट भी पाथ फंक्शन है, तो इसकी हेल्प से हम लोग वो जानेंगे। किस तरीके से जानेंगे, देखिए अगर मैं प्रोसेस ले लूँ वन टू टू, अगर मैं वन टू टू प्रोसेस ले लूं तो मुझे मिलेगा del Q one to two is equal to del W one to two.
अगर वन से टू प्रोसेस है और ए पाथ को फॉलो कर रहे हैं, ओके, यहाँ पर लिख लीजिएगा, यहाँ पर लिख लीजिएगा पाथ ए है, this is path A. A path से अगर हम लोग आ रहे हैं, रेड वाले पाथ से आ रहे हैं, तो del Q is one to two A path, del W one to two B path. Okay, या इस तरीके से भी आप इसे लिख सकते हो। इसको अगर आप और अच्छे से लिखना चाहते हो तो ऐसे लिख लेते हैं one A two and one A two. अब अगर सेकंड वाले पाथ के लिए आप इक्वेशन लिखो, सेकंड वाले पाथ के लिए अगर आप फर्स्ट लॉ लिखोगे तो ये आप लिखोगे del Q one B two is equal to del Q one B two. I hope आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई होगी। This is our first equation and this is our second equation. मैं क्या करने जा रही हूँ, फर्स्ट को सेकंड से माइनस करूंगी तो आपको मिलेगा del Q one A one A two minus del Q one B two is equal to del W one A two minus del, ये क्या है, डब्ल्यू है, del W one B two. Okay, थोड़ा सा इसे रीअरेंज करिए तो यहाँ पर आपके पास आ जाएगा del Q one A two minus del W one A two is equal to, ये हो जाएगा del Q one B two minus del W one B two. Okay, अब आप यहाँ पर जानते हो कि वर्क जो आपका है वो है पाथ फंक्शन। जब वर्क हमारा पाथ फंक्शन है तो आपको पता है del W one A two, अगर ए पाथ से आने में जितना वर्क हमारा लगा है वो बिल्कुल भी इक्वल नहीं होगा del W one B two के। ओके, वन ए टू यानी ए वाला पाथ लेके अगर हम लोग आए तो फिर हमें वर्क डन अलग मिलेगा, और वन से टू अगर हम लोग आए हैं बी पाथ को फॉलो करके तो उसके लिए डेल डब्ल्यू हमारा अलग होगा। तो हमें पता है del W one A two does not equal to del W one B two. Okay, अब हमें पता चल गया ये जब एक दूसरे के इक्वल नहीं है तो ये जब इसके इक्वल नहीं है तो del Q one A two does not equal to del Q one B two, del Q भी इक्वल नहीं होगा। अगर ये और ये इक्वल हो जाते, ओके, बात समझिएगा, अगर ये और ये इक्वल हो जाते तो दोनों ऑपोजिट साइड है, दोनों के साइन सेम है, दोनों कैंसिल हो जाते हैं और del Q one A two equal हो जाता del Q one B two के। बट ये तो इक्वल है नहीं, ये जब डिफरेंट है तो ये भी डिफरेंट होंगे। तो इसकी हेल्प से जो हमें पता था work is a path function, इसकी हेल्प से हमें एक चीज और पता चल गई, del Q one A two does not equal to del Q one B two. Okay, तो यहाँ पर हमें क्या पता चल गया, यहाँ हमें पता चल गया हीट जो है वो हमारी क्या है, पाथ फंक्शन है। यहाँ पे हमने यही प्रूफ करा ना, या इस अगर हम लोग वन से टू आए पाथ ए को फॉलो करते हुए तो जो हमें हीट मिलेगी वो बिल्कुल भी इक्वल नहीं होगी अगर हमने पाथ बी को फॉलो करा। तो दोनों पाथ से हमें डिफरेंट डिफरेंट क्या मिल रही है, हीट मिल रही है। इसका मतलब heat transfer is also a path function. Okay, ये बात आपको ध्यान रखनी, heat transfer is also a path function. But अगर आप ये देखो, अगर हम लोग ए से ए, ए पाथ को फॉलो करते हुए आए वन से टू, तो हमें क्या मिला, del Q minus del W, sorry ये वाली नहीं इक्वेशन, ये वाली है, del Q minus del W one A two, ये इक्वल था। ये अगर पूरी कंप्लीट एंटिटी अगर आप देखोगे, ये पूरी कंप्लीट इक्वेशन देखोगे तो ये जरूर इसके इक्वल है del Q one B two minus del W one B two के।
ओके, तो जब ये इसके इक्वल है, इसका मतलब ये जो क्वांटिटी है ना ये कांस्टेंट है, ये चेंज नहीं हुई, चाहे आप पाथ ए को फॉलो करो चाहे आप पाथ बी को फॉलो करो, ये del Q minus del W है, ये चेंज नहीं हो रहा है। इसका मतलब it must be a property, because path change करने से ये चेंज नहीं हो रहा है। तो जो पाथ इंडिपेंडेंट होती है, जो पाथ पर डिपेंड नहीं करती है, वो क्या होती है, वो प्रॉपर्टी होती है। तो इसी प्रॉपर्टी को हम लोग बोलते हैं एनर्जी। ओके, ये हमारी क्या मिल जाएगी, ये एनर्जी मिल जाएगी। तो यहाँ से थोड़ी जगह बनाते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो यहाँ से मुझे ये पता चल गया del Q minus del W जो है वो एक प्रॉपर्टी है जिसे हम लोग बोलते हैं एनर्जी डीई। ओके, तो ये हमें एक इक्वेशन मिल गई फॉर अ क्लोज सिस्टम। अब यहाँ पर मैं आपको बताती हूँ, ये जो एनर्जी आपको मिली है डीई, ये भी दो तरीके से हो सकती है। ओके, एक हमारी हो सकती है stored form of energy, stored form of energy, okay, और दूसरी हमारी क्या हो सकती है, ट्रांजिएंट फॉर्म ऑफ एनर्जी। देखिएगा जरा, ट्रांजिएंट फॉर्म ऑफ एनर्जी। अच्छा, स्टोर्ड फॉर्म ऑफ एनर्जी को भी हम लोग फर्दर दो पार्ट में क्लासीफाई कर सकते हैं। First one is the macroscopic and second is the microscopic. तो अगर मैं इसको दो पार्ट में डिवाइड करूं तो जरा देखिएगा, ये तो आपको समझ आ गया, मैंने अभी प्रूव करा heat is a path function. Okay, work transfer is a path function and heat transfer is also a path function, it depend on the path followed by the system. Okay, उसके बाद ये dq माइनस dw जो था, del Q minus del W जो था वो सेम था, चाहे पाथ ए को फॉलो करिए चाहे पाथ बी को फॉलो करिए, तो it must be a property. इसी प्रॉपर्टी को हम लोग बोलते हैं टोटल एनर्जी डीई। अब टोटल एनर्जी ये जो डीई मिला है ये फर्दर दो पार्ट में डिवाइड होता है। First one is the stored form of energy and second is the transient form of energy. अच्छा, ट्रांजिएंट फॉर्म ऑफ एनर्जी क्या है? हीट एंड वर्क। अभी मैंने जब हीट को डिस्कस करा था तब मैंने आपको बोला था heat is a transient form of energy, तो हीट और वर्क दोनों ही हमारे क्या है, ट्रांजिएंट फॉर्म ऑफ एनर्जी है। स्टोर्ड फॉर्म ऑफ एनर्जी को आप दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हो, पहला हमारा microscopic and second is the macroscopic. Okay, macroscopic. तो माइक्रोस्कोपिक एनर्जी क्या हो जाएगी? Internal energy of the system, internal energy of the system जिसे हम लोग यू से रिप्रेजेंट करते हैं। मैक्रोस्कोपिक एनर्जी क्या हो जाएगी? Macroscopic stored form of energy क्या हो जाएगी? Kinetic energy and potential energy. अब यहां पर अगर मैं टोटल एनर्जी को लिखना चाहूं तो डीई हमारी हो जाएगी kinetic energy plus potential energy plus stored form of energy में internal energy of the system यानी डीयू। ओके, अब अगर हम लोग kinetic energy and potential energy को नेग्लेक्ट कर दें तो ये डीई किसके इक्वल हो जाएगा? ये डीई हो जाएगा डीयू के इक्वल। तो यहां पर आपको for a close system neglecting kinetic energy and potential energy, okay, आप आप एजम्पशंस देखिएगा क्या क्या एजम्पशंस है। For a close system, for a close system neglecting Neglecting kinetic energy and potential energy, वहां पर आप First Law of Thermodynamics लिख सकते हो, del Q is equal to D U plus del W. यही इक्वेशन हम लोग पढ़ते हैं फर्स्ट लॉ की, ये इक्वेशन इस तरीके से जनरेट होती है। ओके, तो यहां पर जब आप काइनेटिक एनर्जी इसको नेग्लेक्ट कर दोगे तो आपको मिल जाएगा dE is equal to D U. Okay, तो ये ध्यान रखिएगा, क्लोज सिस्टम के लिए ही ये इक्वेशन वैलिड है, ये फर्स्ट लॉ वाली इक्वेशन वैलिड है। अगर ओपन सिस्टम है तो फिर ये इक्वेशन नहीं लगेगी, वहां के लिए हम लोग कुछ और आगे डेवलप करेंगे फ्यूचर में जब हम लोग ओपन सिस्टम के बारे में डिस्कस करेंगे। तो क्वेश्चन में ध्यान दीजिएगा, कई बार ओपन सिस्टम का क्वेश्चन होता है मगर हम लोग जानबूझ के यही क्वेश्चन, यही इक्वेशन लगा रहे होते हैं उस पर्टिकुलर क्वेश्चन में और क्वेश्चन हमारा गलत हो जाता है। तो यहाँ पर याद रखिएगा, सिस्टम हमारा क्या है, क्लोज सिस्टम है, काइनेटिक एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी को हमने नेग्लेक्ट कर दिया है। तो ये आपकी हो गई first law of thermodynamics, del Q is equal to D U plus del W, where del Q and del W is the path function and du is the property. It depend on the temperature and pressure of the system. Okay, internal energy किस पे डिपेंड करती है? Internal energy डिपेंड करती है pressure and temperature of the system पर। अब आगे और छोटे छोटे पॉइंट्स डिस्कस करते हैं, उसे देखिएगा। अब हम लोग इंथैल्पी के बारे में डिस्कस करते हैं। एक टर्म हम लोग बार बार thermodynamics में पढ़ेंगे, U plus P V। Okay, frequently ये हमें thermodynamics में दिखेगा, सो फॉर आवर कन्वीनियंस हम लोग इसे इंथैल्पी बोलते हैं, इसको H से रिप्रेजेंट कर देते हैं, U plus P V। Okay, यहाँ पर U जो है ये इंटरनल एनर्जी को रिप्रेजेंट कर रहा होता है, वेयर एज जो PV है ये हमारा फ्लो वर्क को रिप्रेजेंट कर रहा होता है। ओके, U हमारा किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? इंटरनल एनर्जी को रिप्रेजेंट कर रहा है, और PV हमारा फ्लो वर्क को रिप्रेजेंट कर रहा होता है। इंथैल्पी जो है ये एक एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है। ओके, याद रखिएगा enthalpy is extensive property, but अगर हम लोग इसको मास से डिवाइड देते हैं, मास से डिवाइड देंगे तो क्या हो जाएगा, ये स्मॉल एच में कन्वर्ट हो जाएगा, स्पेसिफिक इंथैल्पी हो जाएगी, ये स्मॉल you हो जाएगा और ये हो जाएगा पीवी। ओके, तो यहाँ पर ये वाला एच जो होगा फिर क्या हो जाएगा, एक्सटेंसिव हो जाएगा, क्योंकि सॉरी इंटेंसिव हो जाएगा, क्योंकि मैंने क्या बताया था, specific properties are intensive property, क्योंकि ऑलरेडी उसमें मास से हम लोग डिवाइड दे देते हैं तो वो मास इंडिपेंडेंट प्रॉपर्टीज हो जाती हैं। तो याद रखिएगा कि specific enthalpy is a intensive property but enthalpy is a extensive property. इसका फॉर्मूला क्या है, U H is equal to U plus P V. अब यहां पर अगर मैं बात करूं तो D U is equal to हम लोग लिख सकते हैं सी वी डी टी, ओके, और डी एच को हम लोग लिख सकते हैं सी पी डी टी। ये किस लिए लिखेंगे, कब लिखेंगे ये, जब भी कभी आइडियल गैस की बात होगी। अगर आइडियल गैस की बात हो रही है तो ये दो इक्वेशन हमेशा वैलिड होंगी। जैसे कि हम लोग पढ़ते थे ना, वर्क डन का हम लोगों ने एक फॉर्मूला पढ़ा था, P one V one L N V two by V one. क्या ये हमेशा वैलिड है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, ये हमेशा वैलिड नहीं है। ये तभी वैलिड है जब प्रोसेस हमारा आइसोथर्मल हो। ओके, तो इसमें कंडीशन अप्लाइड है ना, कंडीशन क्या है, आइसोथर्मल प्रोसेस के लिए ये वर्क डन लगा सकते हैं, अदरवाइज ये वर्क डन का फॉर्मूला नहीं लगा सकते। बट यहाँ पर अगर आप ये दो फॉर्मूले देखो, CVDT या CPDT, ये आइडियल गैस के लिए हमेशा वैलिड है। सिर्फ गैस आपकी आइडियल होनी चाहिए, आप कभी भी कहीं पर भी ये दोनों इक्वेशन लगा सकते हो, CVDT एंड CPDT। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, ये वीडियो अभी अधूरी है, नेक्स्ट वीडियो में मैं कुछ और पॉइंट्स इसमें ऐड करूंगी, उसके बाद ये कंप्लीट हो जाएगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा, कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। कोई डाउट हो तो वो भी आप आसानी से आराम से लिख सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। थैंक यू सो मच, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके के इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।